सादू, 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 नमु बुद्धाय, आज हम लो ततागत बागवान बुद्ध की ओरे सूत्र उपदेश को सिखेंगे, ये सूत्र उपदेश का नाम है पत्त कम्म सूत्र, क्याये उपदेश का नाम पत्त कम्म सूत्र, अंगुत्र निकाय में है ये सूत्र उस दिन ततागत बगवान बुद्ध से मिलने के लिए श्रावस्ति जेतवन आश्रम में अनाथ पिंडिक सेड़्जी आगें तो ततागत भगवान बुद्ध जी अनातपिंडिक सेट जी को ये सूत्रुपदेश दे दिये हैं ततागत भगवान बुद्ध ने बताया पुन्यवान गुर्वपती इस दुनिया में चार कारण है ये चार कारण बहुत ही दुरलब है मंगर ये सब कुछ बहुत अच्छा है बहुत कल्यान है बहुत कीमत है क्या ये चार कारण थथा ये बहुत प्रिय है दुरलब है मुश्किल से मिलता है अब ये चार कारण के बारें बगवान बुद्ध समझा रहे हैं पहला है धार्मिक से धन कमाना किसी का अभी मन में सबसे पहले उत्पन होने वाले खुबसुरत सुन्दर कारण क्या है वो है मुझे धार्मिक भोग संपत्ती कमाने का मौक मिल जाए मुझे से धार्मिक से ही पैसा धन संपत्ती कमाने का काम होना चाहिए कैसे धार्मिक से किसी को धन हो सकता है गाड़ी जमिन धन संपत्ती हो सकता है मगर वो सब कुछ गलत डंग से कमाए होंगे तो ऐसा है तो जिस जगा पे हमेशा अपना दिल खुद को डाटता है दोस लगाता है हम इतना सारे धन कमाए लेकिन गलत डंग से काल दन धा मेरे पास ये काल दन दो नंबर का पैसा मेरे पास अपना मन खुद को दोस लगाता है मरने दमता मुझे धार्मिक डंग से सधारन से मौका मिला ही नहीं मैंने मेहनत किया नहीं मगर दुस्रों को दुनिया को दिखाता नहीं है। दुनिया को दिखाता है, वो हस्ते हस्ते, मुस्कुराते हुए, अच्चा-चा का बड़ा पहन के ठीक से रहता है। फिर भी उसका दिल उसी को दोस लगाते रहता है हमेशा। इसलिए ततागत बगवान बुद्नी बताया, इस दुनिया में बहुती दुरलब तथा बहुती सुन्दर अच्चा एक कारण है, वो क्या है। धार्मिक रहते हुए, धार्मिक डंग से, सही डंग से, धन संपत को खमाना, इस संसार में बहुती दुरलब है। इसका मतलब वो जो कुछ व्यापार, नोकरी करता है, पैसा कमाता है, कोई भी चीज करता है, वो कोई भी उपाय से, कोई भी बिस्नस से, किसी को हान नहीं पहुंचता है। दुसरों का चीज, असाधारं डंग से, लूटता नहीं है, ठागता नहीं है, किसी को धोका देता नहीं है। उसी प्रकार, अगर वो धन कमाएंगे तो, वो दुनिया में बहुती दुरलब है। ऐसा है तो, दुनिया में सुलब चीज होता है, यानि कि दुरलब वो है तो, जाद से जादा क्या होता है दुनिया में। अधार्मिक डंग से धन संपत्ती को कमाते हैं। दुनिया में हर एक देश के लोग, अलग अलग प्रकार के काला दंदे करते हैं। काला दंद करते हैं। तो, वो हमेशा हर जगा होते रहता है। वो उत्तम नहीं है, वो नीच है। क्यूंकि अपना मान खुद को दोस लगाते रहता है। अगर जो कोई धार्मिक से, धार्मिक डंग से धन को कमाएंगे तो, वो तो बहुत दुरलब है। ये दुरलब पहला कारण है। ततागत बगवान बुद ने दिकाया। वो क्या है। किसी को विना तकलिफ दे के, विना कस्ट दे के, विना धोका दे के, वो हमेशा प्रार्तना करता है। धार्मिक डंग से, मुझे भोग सामपत, पैसा, धन सामपत्ती कमाने का महुका मिले। इसी प्रकार से, वो करता भी है। वो बहुत मुश्किल, दुरलब है। दुसरा कारण, तथागत बगवान बुद्ध ने बताया, भोग सामपत्ती मिलने के बाद, वो भोग सामपत्ती के साथ, यानि की धान, जमीन, गाड़ी, सामपत्ती, जो कुछ कमाता है, वो सब कुछ, मेरा रिष्टेदार, मेरा परिवार के लोगों के साथ, ये सब कुछ आग बढ़ जाए, यानि की अपना परिवार लोग भी येसा धन समपत्ती से आग बढ़ना चाहिए, ऐसा ये दुरलब दुसरी कारण है, ऐसा है तो पहला दुरलब कारण क्या है, धानमिक डंग से धन को कमाना बहुत ही दुरलब है, तता बगवान बुद न बताया, कोई-कोई लोग दन को धारमिक डंग से खमाते हैं, मगर वो दन खमाने के बाद, अपने ही बाल बाच्चे हैं, रिष्टेदार लोग हैं, वो लोग धारमिक डंग से आगी बढ़ता है, पढ़ाई करते हैं, वे लोग व्यापार करते हैं वे लोग भी धार्मिक से व्यापार करते हैं वे लोग भी धन से आगे बढ़ता है ज्यान से आगे बढ़ता है गुंधरम से आगे बढ़ता है उसी प्रकार सोचना ऐसा सबी लोग धार्मिक से आगे बढ़े पढ़ाय लिकाई हो और अमीर हो गुंधरम से भी आगे बढ़े इसी प्रकार भी सोचना बहुत ही दुरलब है ऐसा है तो पहला दुरलब कारण जैसा ही दुसरा भी अब देखिए कोई-कोई लोगे धार्मिक्स डंग से पैसा कमाते डंजाम पते मगर बाल बाच्चे बिमार हैं कोई-कोई तकलीफ है या तो फिर बाल बाच्चे पाड़ा ही नहीं कर पाता है कामजोर है माई बाब दोनों बहुत मेहनत करके दार्मिक डंग से पैसा कमाते हैं कोई कोई गहर में बाल बाच्चे लोग नासा करके गलत गलत आदत से विविचार करके या तो फिर कोई ना कोई चीज से अपना माई बाप का धन को नश्ट कर देता है एसी हूनी पर मापिताजी का दिल में बहुत दुक उत्प दर्द होता है क्या दर्द है अरे मैं बहुत मेहनत करके कमाया हुए धन को अभी क्या हो रहा है अगर एसे नहीं होना चाहिए तो यानि कि अपना कुछ धार्मिक से धन को कमाया उसी प्रकार अच्ची तरह से धार्मिक से इस्तमाल करने वाले बाल बाच्चे रिष्थिदारलोग पती पतीनी सबी लोगं के साथ आगे बढ़ना पहुत्थी दुर्लब है ये दुसरी कारण तिसरी कारण तता अगतने बताया अब वो धार्मिक डंग से पैसा कमा के अब उसका मान भी खुद को दोस्त नहीं लगाता है जामीन, घरद्वार, गाड़ी ये सब कुछ उसके पास है था था अपना पाती, पाती नि, बाल बाचे, रिष्थदार लोग, मित, दोस्त लोग सबी लोग साथ में आगे बढ़ते हैं धार्मिक डंग से वे लोग पढ़ाई करते हैं, व्यापार करते हैं, अच्चि तरह से सुंदर से आगे बढ़ते बढ़ते जाते हैं तो वो दो कारण हो गया है तिसरी कारण है ऐसा धार्मिक डंग से पैसा कमा के उन लोगों के साथ जादा समय जीवन बिताना बहुती दुरलब है कोई-कोई लोग है धार्मिक डंग से पैसा कमा के अमीर होते होते आ रहा है मगर व्यापार सुर करके कुछ समय में मर जाते है अकाल में मर जाता है ऐसा है तो लंबी उम्र दीरग उम्र भी मिलना बहुती दुरलब है ये तीसरी कारण है हम लोग अभी सी के पहला कारण क्या है धार्मिक डंग से पैसक धनसामपति का माना बहुत दुरलब भाग्य है दुसरा भाग्य क्या है दुरलब धार्मिक डंग से जो धनसामपति कमाता है उसके साथ साथ आपना बाल बाच्चे रिष्चेदारलो पाती पातीनी आपना दोस्तलो आगे बढ़ना विना कष्ट पीडा से बहुत समेता जीवन बिताना वो तिस्री कारण इसी प्रकार अच्ची तरह से धन को कमाके सुक्स से रहके अपना बाल बाच्चे और पाती पातीनी रिष्चेदार दोस्त लोगों के साथ और आगे बढ़के खुद भी विना बिमार विना कष्ट परेशान से सुखी से जीवन बिता कि बुड़ा हो जाते हैं बुड़ा हो के मर जाता है मरने के बाद देवताओं के पास जनम लेना चौथी दुरलब भाग्य है ऐसा है तो ये जीवन में सोचना चाहिए हम लोग ये कारण हम लोग इसी जीवन के लिए सिरिफ नहीं इसी जीवन में हम लोग जैसा तैसा दन कमाके अधार्मिक डंग से रहे के मरने के बाद अगर नरक में चल गया तो हम लोग जीवन भर जो कमाया उससे कोई मतलब नहीं अगर धार्मिक डंग से पैसा कमा के अपना रिष्दिदार लोगों को इस्तमाल नहीं कर पाएंगे तो धन संपात्ति फेर भी उसी धन का कोई मतलब नहीं है धारमिक डंग से अपना जीवन, अपना धन संपत्ती नश्ट हो गया तो वो भी कोई मतलब नहीं है तता मरने की बाद खराब जगा आपे जनम लेंगे तो यानि की नरक में, जान्वर जना में, भूत प्रेतु में जनम लेंगे तो फिर भी कोई मतलब नहीं है एसे तो ये चार भाग्य दुनिया में बहुत ही दुरलब है, देखिए बगवान बुद्ध की ज्ञान कितना सत्य है, संपूर्ण सत्य है किसी को बहुत धार्मिक दंग से विना कोई कष्ट परेशान से, विना कोई चिंता से, अच्ची तरस से पैसा कमा के, अपना बिस्नस व्यापार को आगे बढ़ा के, गाडियूरी खरीत के, जमीन करीत के, घरद्वार अच्छा से बना के, धार्मिक दंग से, कुशी से रहे तो आगे बढ़ेंगे तो सच मुच में वो भाग है की नहीं असलियत में दुरलब भाग हैं नहीं तो ऐसा हो जाएगा महुत मेहनत करके कमा आएगा बड़ा बड़ा गाड़ी पे जाएगा जमीन खरिद लेगा घरद्वार भी अच्छे से बनाएगा मगर ये सब कुछ असा कमाए हुए चीज है तो अपने मान खुद को दोस लगाता है ऐसा है तो विना दोस लगा के रहना कुछी से रहना बहुती दुरलब कारण है मुश्किल से मिलता है कोई-कोई लोग क्या करता है धनसामपत्य कमाने के लिए दारु बेचता है कोई-कोई लोग पैसा कमाने के के लिए मांस बेचता है कोई-कोई लोग पैसा कमाने के लिए मांस के लिए जानुर बेचता है कोई-कोई लोग पैसा कमाने के लिए जहर बेचता है कोई-कोई लोग धन को कमाने के लिए नौकर लोग बेचते हैं मगर ततागत बागवान बुत ने बता ये सब कुछ अधार धार्मिक नहीं है ये सब कुछ चीज से परेशान ही मिलते रहता है ततागत भागवान बुद्ध ने बताया जो धनसामपति मिलने के बाद धार्मिक डंग से जो धनसामपति कमाता है जो धार्मिक डंग से धनसामपति कमाने के बाद उनके बारे में हर जगा नाम प्रकास हो जाता है हर जगा नाम फैल जाता है कैसे ये तो उसी परिवार की है ये लोग उनके पास धन समपत्ती है ये लोग बहुत अच्छे अच्छे लोग है ये मैडम ये सर बहुत अच्छे है इन लोग कभी गलत काम नहीं करता है अच्छी डंग से पैसों इसा कमा के आगे बढ़ गए इसा करके उन लोगों के बाहरे में धार्मिक लोगों के बाहरे में चारो दिसा नाम फैल जाता है अच्छा डंग से धार्मिक डंग से पैसा कमा के धन संपत्य कमा के फिर अपना रिस्तेदार परिवार के साथ आगे बढ़के विना बिमार होते है विना कष्ट होते है लंबी उम्र मिलके सुकी से जीवन बिताने का भागी मिलना बहुती दुरलब भी चौती भागी क्या है लंबी उम्र मिल गया बुड़ा होके मर गया मरने के बाद भूत प्रेत नहीं बना जान और साप नहीं बना नरक में नहीं गया देवताओं के पास दिव्य कुमार जनम पाए है यह तो फिर दिव्यरानी का जनम पा सकते हैं सच मुच में यह तो भागे हैं इसके बाद भगवान बुद्द ने बताया अनात्यपिन्दिक सिट जी को घ्रपती यह फुन्यवान भाग्यवान चारकारण मिलने के लिए और चारकारण अपनाना पड़ेगा ओर चार ऐसा है तो और चारकारण है वही चारकारण अपनाएंगे तो ये चार कारण मिल जाएगा धन के बारे में चार कारण मिलने के लिए और चार कारण है वो चार कारण को अपनाना पड़ेगा पहला है श्रद्धा अनात पिंडिक सिर्जी को बगवान बुतने बताते हैं आरे श्रावक आरे श्रावक मतलब आरे कोन है आरे कहता है सत्ते को जो सही है पारिशुद्ध है उसको आरे कहता है अनारे कहता है जो पापी है गलत है ऐसे है तो आरे कहता है बगवान बुद्ध को भी आरे कहते है बगवान बुद्ध की धरम को भी आरे कहते है ऐसे है तो आरे साव को मतलब जो भगवान बुद्ध की शरण में गए हैं वो श्रावक, आरे श्रावक है सद्धो होती, श्रद्धा से परिपूर्न है इसके बाद सद्धाती तथागता सबोधिं तथागत भगवान बुद्ध की अनुबोध के बारे में ततागत बगवान बुद्ध की ज्यान के बारे में पुरा विश्वा से भरोसा है यही स्रद्धा संपत्ती है आरे स्रावक का पहला संपत्ती पहला कारण ऐसे तो बगवान बुद्ध के बारे में समझना चाहिए कैसे जानना चाहिए मालम होना चाहिए भागवान बुद्ध के पास नो गुन है अरहं यानि की राग क्रोध मोह को नष्ट किये है सम्मासं बुद्ध मतलब उत्तम चार आरे सत्य बिना गुरू की उपदे से प्राप्त किये है विज्चारन संपन्य अनंत अंगिनत विद्ध्याउं के साथ सुन्दर से जीवन बिताये है सुगत यानि की आरेस्टांग की कमारग प्यापना जीवन को आगे बढ़ाये है लोक विदू यानि की सारे लोकों के बारे में संपूर्णुप से जान गये है अनुत्रो पुरिषदम सारती दुसरों की सुधारने वाले उत्तम महा पुरुस सात्था देव मनुस्जान यानि की सारे देवता एवा मानव का गुरू सास्था बुध्elim यानि कि आरे सत्य को खुद प्राप्त करके सत्य रास्ता पे जा करके ज्ञाम प्राप्त करके वही सुन्दर सांती का रास्ता बागी लोगों को भी बहुत सुन्दर सरल से समझाए हैं बताए हैं उपदेश दिये हैं इसके बाद भगवा इतना ही अंगिनत गुन लेकर के रहने में भाग्यवान है अंगिनत प्रग्णा है विश्मित ग्यान है महा करुना है इसलिए उनको भगवान कहते हैं ऐसा सोच के ये गुन अब हम छोटा करके बता है लेकिन लंब लंब आच्छा से समझ लेंगे तो बहुत अच्छा स्रद्धा उत्पन होता है इसी प्रकार आहरे श्रावक बगवान बुद्ध की अनुबोध के बारे में बगवान बुद्ध की ज्यान के बारे में पुरा विश्वास करता है ये है स्रद्धा संपत्ति अगर स्रद्धा संपत्ति उसके पास नहीं है तो वो क्या करेगा कुछ विश्वास नहीं करेगा नया नया कुछ आ गया तो तुरंत वो पगड लेगा कभी-कभी जो नया नया चीज अब आता है और कोई कहता है नहीं नहीं वहाँ चल जाए वहाँ याग्य बहुत अच्छा से होता है डंग से होता है चल जाएए वहाँ दोड़ता है नहीं वहाँ महाजीत में चल जाएए वहाँ अच्छा है वहाँ देहान भी अच्छा है इसे कि वहाँ दोड़ता है फिर बोलता है ये इदर उदर दोड़ते रहता है क्यों क्यों की श्रद्धा नहीं है ना ही बगवान बुद्ध के बार में जानते हैं ना ही बगवान बुद्ध की धर्म के बार में जानते हैं ऐसा है तो ये धार्मिक भोग संपात को मिलने के लिए क्या करना पड़ेगा ततागत भगवान बुद्धर परती श्रद्धा उत्पन होना पड़ेगा नहीं तो नहीं कर सकता है भगवान बुद्धने बताया ग्रह पती अच्चा से प्रियच प्रकार से अच्चे तरह से पुन्यवान भाग्यवान ये चार कारण अगर पाना चाहेंगे तो और चार कारण अपनाना पड़ेगा उसका पहला कारण क्या बताए श्रद्धा संपत्ति श्रद्धा संपत्ति मतलब तथागत अरहत भगवान बुद्ध के बारे में अनुबो अनुबोद का विश्वास अज्ञान की विश्वास नहीं मूर्दी देखके एसा नहीं ज्ञान सुनके भगवान बुद्ध प्रते जो विश्वास उत्पन होता है वही इसके बाद वो स पहचान सकते हैं उनको बगवान बुद्ध की धरम के बारे में ऐसा है था हम लोग कभी कभी बुद्ध पूजा करते हैं उससे बुद्धानुसती पुन्य मिलता है कभी कभी हम लोग पूल पूजा करते हैं खीर पूजा करते हैं यह सब कुछ बुद्धानुसती पुन्य है क पेडों के नीचे उन्होंने सोय थें उस समय पेडों से तुरन पूल खिल-खिल के उनका सरीर में गिर रहे थे और दिब्य सुगंध हर जगा फैल गया है देवताओं की सुन्दर अवाज चार तरफ आने लगा देव लोग से सुन्दर सुन्दर फूल गिर रहा है बगवान बुद्ध की पास देवताओं बगवान बुद्धी गुन गार है उस समय आनद बनते जी ने बतायता तागत बगवान बुद्धी जी बहुत आस चार रहे है देवताओं भी आपकी गुन बोलते बोलते लाकों करोन अरबों देवताओं पुरा भरा हुआ है एक माक्की को आस्मान में जाने का जागा नहीं उतना ही देवता है और इतना सारा पेड़ पाउदों का फूल भी तुरंट कील की गिर रहा है आपके पास आस्चारी ततागत आस्चारी भगवान गुत ने बताया आनन्द ये कोई मतलब का नहीं है ये सब कुछ सही नहीं है ये होते रहता है उनलों को पूर्णे मिलेगा मगर मेरे लिए जो असलियत में पूजा करना चाहेंगे तो जो मैंने बताया उसी उपदेश को पालन करना चाहिए जो मैंने बताया उसी उपदेश पालन करेंगे तो वही है मेरे लिए असली पूजा ऐसा है तो बगवान बुद्ध अपना शिश्य लोग से क्या इंतजार किये है मेरा शिश्य लोग मुझे सिरी पूजा करो ऐसा नहीं बगवान बुद्ध ने बताया धर्म की रास्त पे जा करके अपना जीवन को सुधारने के लिए देखिए कितना सुंदर है ये कारण जरूर अहिंसक लोगों को ये अपना सकता है गमंडवाले, बदमास वाले, मूरक वाले लोगों को ये कारण की बार में सोच भी नहीं सकता है वे लोग अधार्मिक डंग से आगे बढ़ने के लिए कोशिस करते हैं धार्मिक डंग से नहीं बगवान बुद्ध के समय में कभी-कभी बगवान बुद्ध दवा का इलाज करवा थे, दुसरों को ये जाड़ी बुटी लेकर के पीली जी, बिमार टीक हो जाएगा बगवान बुद्द को अराम से दुसरों का बिमार टीक करवा सकता था मगर बगवान बुद्द, अपना धृरम के लिए किसी को ऐसा जादु नहीं दिकाए अराम से अपना प्वर से दुसरों का सारी थब यक्ती करवा सकता आजकल ऐसा लोग करते हैं न, थोड़ा कुछ बिमार ठीक कर वा था, वही बहगवान बन गया, थोड़ा कोई सो न दिया तो लज़ान न बहगवान बन गया बगवान बुद्ध के समय एक उपासी का थी सुपिया सुपिया एक दिन क्या की कुछ बिमार के लिए संत को अपना पैर का मांस काटके जोर बना के पूजा किया उसी बिमार को ठीक करवाने के लिए बगवान बुद्ध पूछ रहे थे सुप्या उपासिका प्रोजन सुनने के लिए समय नहीं आती है क्या करती है फिर बताया सुप्या ऐसा बिमार है फिर बगवान बुद्ध ने आस्रम में रहकर के बताया सुप्या सुकी हो तुरन सुप्या का पैर ठीक हो गया और सीविली भन्ते जी का मा के बारे में आपलो सुने होंगे सीविली भन्ते जी अपना मा के पेट में साथ साल तक थे बागवान बुद्ध को बताने को बागवान बुद्ध ने तुरंद बताया सीविली भन्ते जी का मा को वो सुखी हो तुरंट एकदम चाई चाननी से पानी चान के आना जैसा बच्चा तुरंट मिल गया, निकल गया, कोई तकलिफ नहीं हुआ और एक दिन सुबह अरहन बंते जीनी, अरहन बिक्षुनी एक आदमी के कारण सुबह अरहन बिक्षुनी के आख के अपना आखे निकाल को उसको दे दिया वो आदमी ढ़र के बिहोस हो गया, फिर वो आख लेके आते से मैं बगवान बुद्ध, देख देख के बगवान बुद्ध की बाल से फिर आख ठीक हो गया मगर कभी भी बगवान बुद्ध अपना धरम ज्ञान को दुसरों को देने के लिए ये जादु इस्तेमाल नहीं किया देखिए ऐसा गुरु का आस चरे, आजकल ऐसा कोई गुरु मिल गया तो तुरां बताएगा हम सबको बिमार ठीक करांगे मेरे पास आओ तुरां विदेशी लोगों का गाड़ी, धन संपत्ती, पैसा, बैंक अकाउंट में पैसा, सब जमा करेके आगे बढ़ने के लिए कोशिश करेगा बगवान बुद्ध के लिए वो कोई भी जरूरुत नहीं था इसलिए बगवान बुद्ध जी कभी-कभी जंगल में सोते थे, कभी-कभी जंगल में दो, तीन, चार माही न रहते थे, धिहान कर रहते कोई भी लाब सत्कार संपत्ती पे कोई आ सकते नहीं थे इसलिए हम लोग समझना चाहिए एसा गुरु हम लोगों को मिल गया तो, इसका मतल़ हम लोग का मन में स्रद्धा उत्पन हो गया तो, ये दुरलब भाग जे है इसलिए ततागत ने बताया, आगे बढ़ने के लिए पहला क्या चाहिए? शद्धा संपत्ति चाहिए, पहला चार कारण को पाने के लिए, पहला चार कारण क्या बताया, धार्मिक डंग से धनी होना, और धार्मिक डंग से धनवान बनके, अपना परिवार लोगों को साथ भी धार्मिक डंग से आगे बढ़ना, तिसरा क्या, धार्मिक से धनवान ह कि अपना परिवार लोगों के साथ बहुत समय तक जीवन जीना चोता क्या है एसा बहुत समय तक जीवन जी के मरने के बाद देवताओं के पास जनम लेना ये चार कारण को पारने के लिए और चार कारण अपनाना पड़ेगा ना उससे पहला क्या है स्रद्धा यानि कि तथा बगवान बुद्ध परती अठल स्रद्धा किसी को नहीं हिला सकता है यही अठल स्रद्धा उत्पन होना चाहिए तो अपना पास बुद्धी ज्यान चाहिए विना बुद्धी ज्यान से स्रद्धा उत्पन होता ही नहीं दूसरा कारण बगवान गुद्ध ने बताया सील सील संपाति एसा है तो आरे श्रावक क्या करते हैं श्रद्धावान हो गया श्रद्धावान होने को दूसरी कारण अपनाए है वो क्या है प्रानियों को हत्या करना थ्याग कर देता है चोरी करना थ्या करता है वे बिचार गलत काम करना चोर देता है जूट बोलना चोर दे चोरते हैं सत्य ही बोलते हैं और शराब वगेरा नशीले कुछ भी है जो इस्तमाल नहीं करता है ये है सील संपात्ती एसे है तो अपना जीवन को आगे बढ़ाने के लिए मदद होने वाले पहला कारण क्या है श्रद्धा संपात्ती अगर श्रद्धा संपात्ती को हानी पहुंच गया तो बागी सब कुछ में हानी पहुंच जाएगा क्यों? जिसका दिल में बगवान बुद्ध प्रति श्रद्धा नहीं है वो कभी भी अपना जीवन सुधारेगा नहीं इसलिए बगवान बुद्ध ने हमेशा श्रद्धा सुरुवात में दिखाता है बताते हैं स्रद्धा सबसे पहले तैयार करना चाहिए इसके बाद इस श्रद्धावान पुरुस दुसरी कारण भी अपनाता है दुसरी कारण क्या है? सील हात्या नहीं करता है, चोरी नहीं करता है, वबिचार नहीं करता है, जूट नहीं बोलता है, नशा नहीं करता है ऐसा है तो वो क्या करेगा? अगर जूट बोलेंगे तो अराम से आगे बढ़ सकता है फिर भी जूट बोलेगा नहीं सुरक्षा करेगा अगर हत्यारा हो गया तो अराम से आगे बढ़ सकता है लेकिन हत्या नहीं करता है अगर दारू पी के दारू पिला के बेच के काम करेंगे तो आगे बढ़ सकते हैं लेकिन ये सब नहीं करता है धार्मिक डंग से आगे बढ़ने का दुसरी कारण सीलवान होना चाहिए तिसरी कारण है चाग सांपता यानि की देना त्यागना कुछ भी त्याग करने के लिए अपना पास हिम्मत चाहिए भगवान बुद्द ने बताया विगत मल मच्च रेन चेत सा अगारं अज्जावसती यानि की खंजूसी विचार को हटा के लालची विचार को हटा के लोभी विचार को हटा के वो घर में रहता है दुसरों को देता है मुद्ट चागो यानि कि वो हमेशा देने के लिए घर में समन अलग करके रखता है पाय तपानी यानि कि देने के लिए हमेशा अपना हाथ को तेयार करके रखता है वो सगरतो दान देने के लिए ही रत हो जाता है यानि कि दान देने के लिए तेयार है याँच योग हो यानि कि उसी से कुछ भी मिनने के लिए योग हैं कि वो देने वाला है ऐसा है तो लोग उनके पास आता है मांगने के लिए दान सम्वी भागरतो दान को बाटने के लिए बहुत पसंदमन से रहते हैं इसी प्रकार थ्याग संपत्ती भी प्रयास करता है ये दुरलब तिस्री कारण है ऐसा है तो थ्यागी मन से ग्रहस्त जीवन में रहना चाग संपता है आप देखिए पहले जो बताया चार कारण वो चार कारण को पाने के लिए और चार कारण अपनाना पड़ेगा पहला क्या है श्रद्धा संपत्ती दुसरा है सील संपत्ती तिस्रा है त्याग संपत्ती ये सब कुछ प्रयास नहीं करेंगे तो दान देना प्रयास नहीं करेंगे तो उनको कभी भी इंतजार करने पर भी कुछ भी नहीं मिलता है इसलिए वो अधार्मिक डंग से मेहनच करना सुरू कर देता है इसलिए ये सब कुछ प्रयास करना जरूरी है इसके बाद ततागत ने बताया चोति खारन प्राज्ञा सामपत्ति यहां उन्होंने दिखाया अपना यश्कीर्ती सुख नश्ट होने वाले पांच कारन के बारे में ग्रहस्त जीवन में रहते समय दुसरों का समान पे आ सकत होना यान की अभीध्या होना और गहरी लोग विशम लोग ये दोनों है तो अपना जीवन में पैल जाता है अभीध्या मतलब क्या है हमेशा प्रार्त ना करते है दुसरों को समपत्ती मुझे मिल जाए ऐसा लोब अभीध्या के साथी लोब उत्पन होता है उसी पापी लोब मन से ही हमेशा वो काम करते रहता है कभी कभी अपना खेती में अपना जमीन में दुसरों का जमीन से गहरा बनाता है गहरा लगाता है क्यों लगाता है सोचता है कमसे हम एक दुसरों का धन संपत्ती से दुसरों का जमीन से कमसे हम एक फीट भी मुझे मिल जाए वो लोब है अभिद्या है हमेशा दुसरों को संपत्य अपनाने के लिए सोच के रहता है बहुत पापी दुष्ट है घर द्वार में रहते समय अखिच्चंग खरोती जो नहीं करना चाहिए वो करता है किच्चंग अपरा देती जो करना चाहिए वो छोड़ देता है इसलिए उनके पास जितना अच्चा नाम कल्यान नाम है वो सब कुछ खतम हो जाता है बगवान बुद ने बताया दुसरों को संपत्य अपनाने के लिए हमेशा सोच के रहता है लोभीमान से उनके पास पहले से हैं जो कुछ कीरती, यश, संपत्ती था तो वो सब कुछ पहले से ही कतम हो जाता है अब वो रहता है इसके बाद गुस्सा मन से गुस्सा मन से, क्रोधी मन से रहने से अपने को कोई कल्यान नहीं होता है इसलिए वो जो नहीं करना चाहिए वो करता है जो करना चाहिए वो छोड़ देता है गुसी गुस्सा मन से जलते जलते रहता है इसलिए एसा गुस्सा मन से रहता है क्रोधी मन से जलते जलते रहने के कारण जितना यश्कीरती सुक था वो सब कुछ खतम हो जाता है तिसरा कारण है हमेशा घर में सो जाता है आराम करता है सुबा आट नो बजे तक सोते हैं कुछ न कुछ चायो ही कुछ खाऊ पी के फिर फलंक पे जाके सो जाता है ऐसा आलसी मन से रहने वाले लोग भी जो नहीं करना चाहिए वो ही करता है जो करना चाहिए वो छोर देता है इसके कारण उनके बार में जो कुछ आच्चा नाम याश्कीरती था वो सब कुछ खतम हो जाता है अब इतिस तीन बताया छोता है ततागत ने बताया ग्रहस्त जीवन रहते समय वो हमेशा भटकते रहने वाले मन से हैं हमेशा मन हडबडा के भटकते भटकते रहता है सांत नहीं है मन हमेशा धूल उडगया जैसा पीड़ा मन से रहता है हमेशा मन में कई प्रकार की कश्ट पीड़ा टेंशन भरा हुआ है उनको भी कुछ भी नहीं कर पाता है उन लोगों का घरद्वार में जाएंगे तो पुरा घरद्वार गंदा है सुन्दर से जहादवागेरा मारके सुन्दर से सरिया नहीं सकता है क्यूं? मन ने पहुत परेशान मन भटकते रहता है कीचन में जाएंगे तो कीचन का बारतन्वा गेरा एकदम विना धोगे रखता है क्यूँ मन पुरा बिगड़ा हुआ है बिगड़ गया है इसी प्रकार गढ़ास्त जीवन में रहेंगे तो वो जो नहीं करना चाहए। वो करता है। जो करना चाहए वो छोड़ देता है। इसी के कारण उसके बार में जो कुछ कीरती नाम अच्चा नाम फैल जाएगा तो सब कुछP कतम हो जाता है। फिर ततागत बगवान बुथ ने बताया हमेशा सक से घर में रहता है सक है हमेशा सक है क्यों ये सब कुछ होता है क्योंकि स्रद्धा नहीं है स्रद्धा नहीं है उने के कारण ये सारे अबिद्या लोब से और हमेशा क्रोधी कुस्वन से हमेशा आलसी मन से हमेशा पारेशान टेंशन मन में भरा के भठाकते हुए मन से हमेशा सक से रहना पड़ता है क्या नहीं होने कारण स्द्धा नहीं होने के कारण हमेशा सक करने से क्या होता है जो नहीं करना चाहिए वो करता है जो करना चाहिए वो छोड़ देता है उनके बार में जो कुछ अच्छा नाम फैल गया वो सब कुछ खतम हो जाता है इसके बाद भगवान बुद्ध ने बताया ग्रहपती आरे श्रावग सबसे पहले समझना चाहिए अपना मन की काल्यान के बारे में अपना कल्यान जो नश्ट करने वाले पहला कारण है क्या दुसरों का संपत्ती पे लालची करना लोब करना वो मन का एक गंदगी है ये पहचान के अपना जीवन एकदम बरबाद करता है एसा समझ के ये गंदगी मन में आते समय तुरंद हाटाना चाहिए इसके बाद कभी-कभी गुस्सा क्रोध आने पर कोई-कोई लोग जो कुछ काम करता है बहुत आश्चार है बहुत बदलाव लेता है नफरत करता है इसलिए ये क्रोध गुस्सा अपना जीवन के लिए बहुत बाधक है ये समझ के और ये गुस्सा क्रोध बहुत पापी विचार है ये मेरे लिए एक दम घटा है ऐसा सोच के गुस्सा क्रोध भी दूर करना चाहिए अपना मन में कभी रखना नहीं चाहिए फिर निंद निंद आलसी आएंगे तो कुछ भी काम नहीं कर पाता है तुरंथ आराम करने का मन करता है आग बढ़ने का मन कुछ काम करने का मन आता ही नहीं है ये भी समझ के वीर से बहुत मेहनत से ये निंद आलसी वगेरा पहचान के ये सब हटाना चाहिए दूर करना चाहि फिर मन हमेशा भटकते रहता है ना कभी सान्त ही नहीं है हमेशा टेंशन में मन है ये भी पहचानना चाहिए ये मेरा मन का जो मितकलिफ परेशान जैसा है ये भी मेरे लिए बहुत घटा है कल्या नहीं है इसलिए हम ये तरीका भी छोड़ देंगे मन सांत करेंगे एसा करेंगे वो सब छोड़ देता है फिर पंचमा क्या है सक्के बारे में वो समझ लेता है अगर हम एसा सक्क करने जाएंगे तो मेरा ही घटा हो जाता है एसा सोच के सक्क भी वो त्याग करता है छोड़ देता है मन में जो कुछ गंदगी आता है ये सब कुछ पहचान के चोड़ने के कारण बगवान बुद्ध ने बताया एसा चोड़ दिया तो उनको कहता है आरिश्रावक वो ही बगवान बुद्ध के शिश्य वो तो महा पन्यो वो तो महा प्रज्णावान है चोड़ प्रज्णावान नहीं इसके वाद पुथु पन्यो एकदम चोड़ाई प्रज्णावन के पास है बड़ा प्रज्णावान है आपाथ दसो यानि कि सही रास्ता और गलत रास्ता को वो समझ गया है पन्या संपन्यो सच मुच्चे वो प्रज्णावान है इसलिए ये पांच प्रकार के गंदगी हटा देंगे तो वही है प्रज्णा ये है प्रज्णा संपाति चोथी कारण बगवान बुद्ध ये कारण बताके फिर बताते हैं आर श्रावक बहुत मेहनत करके कमाता है कैसा श्राद्धा बहुत मेहनत करके कमाने के लिए उनको सहायता होता है क्या श्राद्धा संपात्ति सील संपात्ति त्याग संपात्ति प्रज्णा संपात्ति ये चार संपात्ति में रहते हुए मेहनत करके कमाता है ऐसे कमा के वो पैसा कर्चे करके अच्छा से कपड़ उपड़ा ले करके कान पान ले करके सुखी से जीवन बिताते हैं बहुत खुशी से रहता है क्या करता है आपसे पहले वो शद्धा, सील, त्याग, प्रज्ञा ये चार संपत्ती ले करके धार्मिक डंग से पैसा कमाके सबसे पहले वो क्या करता है खुद अच्छी तरह से कपड़ उपड़ा ले करके अच्छा चकाना काओ पी के बहुत अच्छा से रहता है खुशी से रहता है इसके बाद माता पितरो सुखेती पीतेती सम्मा सुखंग परिहरती यानि कि अपना मा और पिताजी के भी अच्छी तरह से सेवा सम्मान साथ कार करता है मम्मी पापा पर अच्छी तरह से खर्च करता है मम्मी पापा का खल्यान के लिए हमेशा सोचता है सेवा करता है ये भी अच्छी तरह से और थ्याग प्रज्णा ये संपत्ती जिसका पासे वो अच्छी तरह से पैसा कमा के अपना बाल बच्चा लोगों को फिर अपना घर में काम करने वाले नोकर लोगों को नोकरानी लोगों को फिर अपना कोई कंपेनी वगे रहे तो उसमें काम करने वाले लोगों को अपना प पालन करता है हमेशा वो त्याग करता है यान कि हमेशा दान देते है और प्रज्णा मन से रहता है यानि प्रज्णा मन से क्या से रहता है दुसरों को संपत्ती अपनाने के लिए सोच के नहीं रहता है लो भी नहीं है दुसरा क्या है क्रोध नफरत मन से नहीं रहता है तिसरा आलसि मन से सोते सोत रहने के लिए सोच की नहीं रहता है इसके बाद चौता आपनों मन को सांध करता है पंच मा कोई सक संदे उनके पास नहीं है बहगवान बुत ने बताये इस प्रकार जो है? शद्धवान ही? सीलवान ही? दान देने वाले त्यागवान ही? प्रज्णवान इस प्रकार काम करेंगे तो उनको बहुत सारे धन संपत्ती मिल जाता है बहुत जल्दी जल्दी आगे बढ़ जाता है सुख मिल जाता है इस जनम अगला जनम दोनो जनम धार्मिक से ही आगे बढ़ जाता है ये कोई नहीं रोक सकता है फिर बगवान बुद्द ने बताया इसी प्रकार ये बहुत मेहनत करके पैसा कमाता है कमाए हुए पैसा खार्च करके अच्छा से रहता है माई बाप को भी सेवा करता है बाल बाचे पाती पातीनी अपना नौकर लोगों को भी हार्च करता है फिर अपना दोस्त लोगों रिष्ट livro सेवा करता है इसी प्रकार आच्छा से ये कमाए हुए धन संपात इस्तेमाल करके धार्मिक से कमाके अच्छी तरह से रहता है ये पहला दुसरा इसी प्रकार रहते समय धार्मिक से जो पैसा कमाया है उसको कभी धन संपत्ती को नश्ट होने कोई पारेशान नहीं आता है कैसे कभी कभी धन संपत्ती जल जाता है चोरी करता है या तो फिर सरकार आके खबजा करता है या तो फिर और कोई आके खबजा करता है या तो फिर कोई दुश्मन लोग आ करके लेता है नाश्ट करता है इसी प्रकार धार्मिक डंग से जो पैसा कमाता है उन लोगों का दानसाम पात्ती नाश्ट नहीं होता है आप समाज लिजी इतना दो नंबर का खाम दुनिया में क्यूं होता है इतना अमिर लोग को पारिशान क्यूं होता है क्यूं वे लोग कभी धार्मिक डंग से पैसा नहीं कमाती से लिए तिसरी कारण बगवान बुद्ध ने बताया जो वो धार्मिक डंग से पैसा कमाने के बाद धार्मिक डंग से कमाया हुआ पैसा कार्चे करके पांच बली करता है पांच प्रकार की बलिदान करता है पहला है याति बली यानि कि अपना रिष्टिदार लोगों को सेवसतकार करता है दूसरा अतिती बली यानि कि अतिती लोगों को महमान आगांतुक महमान लोगों को सेवा सत्कार सम्मान करता है तिसरा पुब पेत बली अपना परिवार में जो कोई मृत्यू हुए है वे लोगों को सेवा सत्कार सम्मान करता है केसे? दान देकर कि उन लोगों को पुन्य देता है छोता है राजबाली राजबाली मतला सरकार को टेक्स वागेरा ठाइम पे देता है जो जामीन का धनसामपत्ति का टेक्स वागेरा ठाइम पे देता है फिर पंचमा बाली है देवता बाली यान कि पुन्य करके देवताओं को भी पुन्य दे देता है ये अमीर होने वाले ये आदमी क्या करता है ये ब्यक्ति दार्मिक डंग से रह करके ये पांच कारण से रहता है ये पांच कारण को करते रहता है ये चीज से अपने को और दुसरों का कल्यान होता है फिर छोता है संत लोगों को भी दान देता है बहुत महनत करके जो कमाता है वो पैसा कुछ-कुछ पैसा कार्च करके जो ध्यान करता है राग, क्रोध, मोह को नश्टा करने के लिए ग्याम प्राप्त के लिए जो महनत करते हैं ऐसा संत लोगों को दान देता है दान देन देकर के बहुत ही बहुत पुन्य कमाते हैं फिर भगवान गुत ने बताया चार कारण वो क्या क्या चार कारण है धार्मिक डंग से पैसे कमा कि वो क्या क्या करता है सबसे पहले खुद इस्तिमाल करता है धन संपत्ती फिर माँ बाप को सेवा करता है घर का लोगों को भी सेवा करता है नोकर लोगों को भी सेवा करता है रिष्टेदार लोगों को भी सेवा करता है फिर दूसरा क्या है जितना कोई कष्ट आ गया थब इनका द्धन समपात्ति, ख़वीं नास्ट नहीं होता है惢ार्मिक दंग से जो पैसा कमाते वो लोग काभी पाथन होता नहीं ही आगे ही बढ़ता है। इसरा क्या बता है। रिष्टेदर लोगों को 5 प्रकार के बता है कहा। दुसरा वाली क्या क्या है रिष्टदार लोगों को सेवा करता है आगांतुप महमान लोगों को सेवा करता है मारे हुए लोगों को दान दे करके पुन्य देता है सरकार को टेक्स वागेरा जो देना है वो इस टाइम पर देता है और पुन्य करके देवताओं भी आद करके द पुन्य देता है फिर चोता कारण क्या बताए जो रागद्वेश मोह को नष्ट करने के लिए मेहनत करते हैं एसा संत लोगों को भी दान देता है बगवान बुद्ध ने बताया ये आरिश्रावग धार्मिक डंग से जो कमाया हुआ धन को ले करके ये चार कारण अपनाता है अपना के खुद दान संपाती इस्तेमाल करते है दूसरों को भी देता है खुशी से रहता है इसी प्रकार कभी कभी लोग दान को कमाने के बाद दान कमाने के लिए कभी कभी पतिनी मदद करती हैं अमीर होने के बाद पतिनी को भूल जाता है दूसरों के पास जाता है वे मदद किया वो उसको बूल जाता है कभी-कभी दारू पीने का आदत आ जाता है सराभी बन जाता है जुआ केलने का आदत आ जाता है बहुत प्रकार के आदत आ करके रास्ता भटक जाता है अधार्मिक डंग से पैसा कमाएंगे तो बागवान बुद्ध ने बताया जो अधार्मिक डांग से पैसा कमाता है वो जैसा तेसा पैसा कर्च करता है पाटी मनाता है दोस्त लोगें साथ इदर उदर गुमता है एश करता है अपना परिवारिक जीवन भी बरबाद करता है लेकिन पहले जो चार प्रकार बता है उसी प्रकार खर्च करेंगे तो एसा कभी नाष्ट नहीं होता है अब देखिए पैसा खमाने के लिए भी पुन्ने चाहिए कमाई हुए पैसा को खर्च करने के लिए भी पुन्ने चाहिए क्यूं अच्छी तरह से पैसा खर्च नहीं करेंगे तो कभी भी उनको खुशी नहीं मिलता है इसलिए ये पत्त कम सूत्र हम सबी लोग के लिए बहुत थी लाबदाय सूत्र अच्छे समझ में आता है चार संपत्ति हैं श्रद्धा, सील, त्याग, प्रज्ञा ये चार संपत्ति अपना करके, बहुत महिनत करके, अच्छा से धन खमाएंगे तो ये चार प्रकार से धन संपत्ति करच करेंगे तो, कैसे अपना और अपना घर की लोगों को करच कर ना है और दूसरा क्या है जल्दी कुछ कष्ट बाविशे में आ साकता है उसमें लेने के लिए बैंक अकाउंट में कही पैसे जमा करना पड़ेगा और अपना रिष्टेदार लोगों को जो मरे हुए हैं ऐसा लोगों को पुन्ने देने के लिए देवतां को पुन्ने देने के लिए पांच प्रकार की बाली है ना ऐस है तो इसी प्रकार धन संपत्ति कमा के आग बढ़ना चाहिए तो उनको क्या पहला चाहिए सबसे पहले श्रद्धा चाहिए बगवान बुद्ध ने बता इसी प्रकार श्रद्धा मनसी यह गुंदरम अपना की जीवन बिताता है उनका नाम हर जगा रोशन होता है देवताओं के पास जनम लेने के बात और खुस हो जाता है बागवान बुद्द ने बताते हैं जो देवताओं के पास जनम लेते हैं उन्नों जनम लेने के बात उन्नों को याद आता है हम पिछले जनमे क्या किये थे फिर याद आता है हम इसी प्रकार जीवन बिताए मेरा जीवन हमका भी बरबाद नहीं किया बहुत पुन्य किया हम सही डंग से मेरा बाल बच्चा भी पाल है पोसे है ऐसा क्यों है पुन्य को याद करते करते खुश हो जाता है कैसे उन्होंने ततागत ने बताया इदत अप मगर जो पाप करता है वो लोग ऐसा नहीं पाप करने वाल लोग इदत अप्पती पेच्चत अप्पती इसी जीवन में पच्टाते हैं मरने के बाद भी पच्टाते हैं पाप कारिव भ्यात अप्पती जो पाप करता है वो दोनों जनम में बहुत ही पच्टाते हैं पाप अम्मे कतांती तपती अरे मैंने इसी इसी प्रकार के पाप किये हैं भीयो तपती दुगती गतु दुरगती नरक जान और जनम में जाने को बहुत ही पच्टाते हैं क्योंकि नरक में जाने की बात और भूत प्रेतों का जनम में जाने को याद आता है जो जो पाप किया वो सब कुछ याद आता है याद आने को पच्टा थे हम से मिश्टेक हो गया मुझे नहीं कर पाया कभी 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 ने बहुत लोग जो लोग जो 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 जा जा जाता है पाप करके मरने के पहले भी पच्छता आते हैं दुख से रहता है अपना मन दोस लगाता है फिर मरने के बाद भी दुख से रहता है इसलिए ये गुन धरम हम लोग अपना जीवन उतारना चाहिए अब देखे बगवान बुद्ध की समय में भारत के लोग कही नहाने गया था भी धारम एक बात चित करते रहता है दिहान के बारे में बात करता है ग्यान के बारे में बगवान बुद्ध के बारे में आज कर कही चापा कल के पास खेती में काम करने गया तो नदी में पूजा के लिए काया तो क्या बात करता है साधी के बारे में किसी का खमी के बारे में किसी का ठेडा के बारे में बात करते रहता है देखिए कितना फरक है आज का लोर उती समय का लोगों के इसलिए आप लोग भी ये सारे गुण धरम अपनाईए अपना के अपना जीवन को सुधार ये अपना ये जीवन भी कुशी से रही अच्छा से पैसा धन सामपति कमा की अमीर हो जाईए लेकिन धार्मिक डंग से कोई कहेंगे तो धार्मिक डंग से अमीर नहीं हो सकते, वो जूट है धार्मिक डंग से किसी को भी अमीर हो सकता है, मेहनत करना पड़ेगा, उसी के साथ साथ आपका जीवन में बहुत सांती, खुसी आजाएगा देवताओं मदद करेंगे, इसलिए आप सबी लोगों को इसी प्रकार गरहास्त जीवन में रहते समें, पैसा धन संपत्ति कमा के, खुसी से जीवन बिताने का भाग मिल जाएगा साथ साथ साथ